सुमन सुमन।
क्या है? जब देखो सुमन सुमन चिल्लाते रहते हो, क्या चाहिए?
अरे भाई, मुझे ऑफ़िस जाना है, कुछ नाश्ता पानी मिलेगा?
अरे कितनी अच्छी सीरीज़ देख रही थी। तुम भी ना, एक दिन बिना नाश्ते के नहीं जा सकते हो क्या ऑफ़िस?
तुम पागल हो क्या? मैं कुछ बोलता नहीं हूँ, तुम सिर पे ही चढ़ती जा रही हो। मैं तुम्हारा पति ऑफ़िस जाने के लिए तैयार हो रहा है और तुम सीरीज़ देख रही हो। अरे हर चीज़ का कोई टाइम होता है। कौन सा तुम्हारे घर में भी छोटे छोटे बच्चे जो तुमको टाइम नहीं मिलता है? मेरे ऑफ़िस जाने के बाद इतना बड़ा दिन करती क्या हो तुम?
अरे एक ही सीरीज़ थोड़ी ना होती है देखने के लिए। सीरियल्स भी देखने पड़ते हैं, पिक्चर भी देखनी पड़ती है।
अरे वाह, ये तो मुझे पता ही नहीं था। कितना बड़ा काम कर रही हो तुम। जाओ जल्दी से मेरे लिए नाश्ता बना कर लाओ और टिफ़िन भी तैयार कर देना। आज के बाद मैं डेली टिफ़िन लेकर जाऊँगा। बाहर का खाना बंद। अरे जितना ज़्यादा मैं तुमको सुविधा दे रहा हूँ, उतना ही तुम बिल्कुल आसमान में ही जाती जा रही हो।
हाँ हाँ सुना लो सुना लो। मेरी तो जैसे कोई इच्छा ही नहीं है। बस तुम लोग जो बोलो, वही बस करती रहूँ तो सब सही होता है।
ज़्यादा ड्रामे मत करो, जाओ जल्दी से नाश्ता बना कर लाओ।
जाती हूँ।
ये आजकल की औरतों को भी ना समझ पाना बहुत मुश्किल है। यहाँ हम सोचते हैं कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं, क्यों परेशान करो? लेकिन इनको देखो, सुबह से ही टीवी में लग जाती हैं।
भैया।
अरे सरला, तू अचानक बेटा, सब ठीक तो है ना?
कुछ ठीक नहीं है भैया। मेरे ससुराल वालों ने मेरा जीना हराम कर दिया है। इसलिए मैं हमेशा के लिए अपना ससुराल छोड़ के आ गई हूँ भैया।
अरे ऐसा भी क्या हो गया? पहले आ तू बैठ। सुमन सुमन जल्दी से एक गिलास पानी लाना।
लाई।
अरे बहन, पर ऐसा भी क्या हो गया? जीजा जी तो तेरा बहुत ध्यान रखते थे।
कोई ध्यान नहीं रखता था भैया। वो सब आपको ऐसा लगता था क्योंकि मैंने अपनी तरफ़ से पूरी कोशिश की कि मैं अपने ससुराल की शिकायत कभी भी मायके में नहीं करूँ। आज नहीं तो कल सब मुझे प्यार भी करने लगेंगे, मेरी इज़्ज़त भी करने लग जाएँगे। लेकिन शायद मैं गलत ही भैया। उन लोगों ने मेरा जीना हराम कर दिया है। मुझे पेट भर खाना तक नहीं देते हैं। नौकरों की तरह सुबह से शाम तक एक एक काम मुझसे करवाते हैं। और तेरे जीजा जी को कुछ बोलो तो बोलते हैं कि तू है क्यों यहाँ पर? अगर तुझे काम नहीं करना है तो अपने मायके चले जा। मैं क्या करूँ भैया? मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि मैं आत्महत्या ही कर लूँ।
अरे तू पागल हो गई है क्या? ऐसी बात दोबारा कभी सोचना भी मत। तेरा भाई मरा नहीं है अभी, ज़िंदा हूँ मैं, और तेरा खर्चा भी उठा सकता हूँ, समझी? पागल कहीं की। तेरे साथ इतना सब कुछ हो रहा था और तूने मुझे एक फ़ोन तक नहीं लगाया, क्यों?
मैं आप लोगों को परेशान नहीं करना चाहती थी भैया, बस इसीलिए।
इसमें परेशानी की क्या बात है? तू मेरी छोटी बहन है, तुझे पता है ना कि मैं तुझसे कितना प्यार करता हूँ।
क्या हुआ दीदी को?
ये ले पानी और पहले पानी पी और शांति से बैठ।
अरे हुआ क्या है? कोई मुझे बताएगा?
क्या बात हाथों के पीछे पड़ जाती हो यार? दिख नहीं रहा है कि मैं बात कर रहा हूँ। हालत से तो तुम अंदाज़ा लगा ही सकती हो कि कुछ अच्छा नहीं, कुछ बुरा ही हुआ है। अरे दीदी के ससुराल वालों ने दीदी का जीना हराम कर दिया है, इसीलिए दीदी ससुराल छोड़कर यहाँ आ गई हमेशा के लिए। तुमको ऐसा ससुराल मिलना चाहिए था जो यहाँ महारानी के जैसे राज करी हो। अरे मेरी बहन के काम करते करते हाथ में छाले पड़ गए तो भी उस घर में किसी ने उसकी इज़्ज़त नहीं की और एक यहाँ तुम हो, अकेला मेरा खाना बनाना पड़ता है, उसमें भी तुम सौ बहाने करती हो।
अरे ज़्यादा ताने सुनाने की ज़रूरत नहीं है, बना ही तो रही हूँ खाना। जब बोले हो तो नहीं बना के दी हूँ क्या?
एहसान कर दिया क्या खाना बना के? अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अब सरला यहीं रहेगी और उसका अच्छे से ध्यान रखना, उसके खाने पीने का ध्यान रखना, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होनी चाहिए उसे। और इस बात का तो बिल्कुल एहसास नहीं होना चाहिए वो वो यहाँ अपना ससुराल छोड़ के मायके में रह रही है।
मम्मी पापा वैसे भी नहीं है। मम्मी पापा होते तो मुझे तुमसे ये सब कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, लेकिन मम्मी पापा नहीं है तो कोशिश करना कि तुम माँ जैसा प्यार दो।
अरे मैं भाभी हूँ, माँ नहीं जो माँ जैसा प्यार दूँ। हम्म।
तुमको तो सच में कोई बात समझाना ही बेकार है। अरे आदमी अपने सर पटक ले, लेकिन तुम्हें कोई नहीं समझा सकता।
अरे भाई तो मत समझाओ ना, क्यों अपना दिमाग लगा रहे हो? तुम जानो, तुम्हारी बहन जाने, मेरे को क्या लेना देना।
बेवकूफ़ औरत, अगर तू इस घर में नहीं होती ना तो सच में तुझसे कोई मेरा लेना देना होता ही नहीं। ऐसा कर, तू भी अपने मायके चली जा थोड़े दिन के लिए।
मैं क्यों जाऊँ भला मेरा मायके? ये मेरा अपना घर है और यहाँ जितनी चीज़ें देख रहे हो ना, मेरे पापा ने एक एक चीज़ें दी है, ज़्यादा रौब दिखाने की ज़रूरत नहीं है।
मैं ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ, तुम्हें तो क्या है, तुमको तो पंचायत करने के लिए बस चाहिए कोई। जाओ जल्दी टिफिन बना कर लाओ, और हाँ नाश्ता मेरे लिए और सरला के लिए दोनों के लिए लेकर आना।
हम्म हम्म लाती हूँ। हम्म, एक महारानी और आगे सेवा करने के लिए। जाओ तुम ऑफिस, फिर मैं मज़ा चखाती हूँ। या तो चार दिन में इसको इस घर से भगा दूंगी, या तो इसकी ऐसी हालत कर दूंगी ना, नौकरानियों जैसी। महारानी यहाँ राज करने आई है ससुराल छोड़ के।
अच्छा सरला, अब शांति से बता, बात क्या है?
अब क्या बताऊं भैया, मेरी सास ने तो जुर्म की हद ही कर दी थी। सुबह चार बजे उठा देती, झाड़ू पोछा करती, पोछा करने के बाद घर को फिर से गंदा कर देती जानबूझकर, और कहती कि फिर से पोछा लगा, तूने ऐसा पोछा लगाया है, तेरे माँ बाप ने तुझे यही सिखाया है। मैं बोलती भी कि माँ जी आप क्यों झूठ बोल रहे हो, मैंने तो अच्छे से पोछा लगाया था। तो सबके घर को बुला लेती और बोलती देखो ये कल की आई मुझे झूठा साबित कर रही है, मुझे झूठा कह रही है। अब आप ही बताओ भैया मैं क्या करूँ? खाना बनाती तो खाने में नमक ज्यादा डाल देती, फिर बोलती देखो इसको खाना बनाना भी नहीं आता है, इसके माँ बाप ने इसे खाना बनाना तक नहीं सिखाया, ऐसी बहू का मैं क्या करूँ? कपड़े में धो के सुखाती तो सारे कपड़े गंदे कर देती वापस से, और फिर मेरे से वापस से सारे कपड़े धुलवाती, और रात में ग्यारह ग्यारह बजे तक बिठा के मुझसे प्रेस करवाती भैया घर के सभी के कपड़ों में। और खाने के नाम पे बचा खुचा जो भी खाना होता ना वही देती थी बस, कभी पेट भर के खाना तक नहीं दिया भैया। अब मुझसे नहीं सहा जाता भैया। आप अगर अपने घर में मुझे जगह दे सकते हो तो ठीक है, नहीं आप भी बता दो भैया, अब मैं नहीं जी सकती और मुझमें हिम्मत नहीं है अब सहने की।
अरे तू सच में पागल हो गई है क्या? अरे तू मेरी बहन है, इस घर पर जितना मेरा हक है उतना ही तेरा भी हक है, समझी? और हाँ खबरदार कभी खुद को अकेला समझा तो, तेरा भाई है अभी तेरे साथ, तू मेरी पहली प्रायोरिटी है, तेरी भाभी बाद में, समझी? और सुन, तेरी भाभी तेरा पूरा ध्यान रखेगी, कोई काम करने की तुझे ज़रूरत नहीं है, आराम से रह और अच्छा टाइम व्यतीत कर, समझी? बाकी सब मैं देख लूँगा, मुझे क्या करना है क्या नहीं, तुझे उस घर भेजना है या दोबारा नहीं, मैं अच्छे तरीके से पहले बात करूँगा, सारी चीज़ें क्लियर होगी उसके बाद तुझे उस घर भेजूंगा। तो ये मत समझना कि तेरे माँ बाप नहीं है तो तुझे कोई पूछने वाला नहीं है। अरे मैं माँ बाप ना सही, लेकिन पूरी कोशिश करूँगा कि एक अच्छा भाई बनूँ तेरा। अच्छा अब तू आराम करना, खाना वाना खाना, मुझे ऑफिस जाना, मैं निकलता हूँ।
लंच रेडी है जी, जाकर ले लो अपना टिफिन।
ठीक है, और सुनो सुमन, मेरी बहन का पूरा ध्यान रखना, उसे किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होनी चाहिए, समझी?
हम्म समझ गई।
क्या यार दीदी, आपको जरा सी भी शर्म नहीं आती है? अरे ससुराल में लड़ाई झगड़े किसके घर में नहीं होते हैं, लेकिन आप तो मुंह उठा के मायके ही चली आई। अरे यहाँ तुम्हारे माँ बाप नहीं बैठे हैं जो तुमको बैठा के खिलाएंगे। मेरा घर है अभी, मेरा घर, और यहाँ पर अगर रहना है ना, दो रोटी चाहिए तो पूरे घर का काम करना पड़ेगा। पहले ही दिन बता देती हूँ ताकि बाद में आपको ना लगे कि दीदी भाभी मुझे ऐसा बोल रही, भाभी बदल गई है। और हाँ, खबरदार अगर आपने भैया से अपने कुछ कहा तो, वरना हाँ दुनिया में सबसे यही कहूंगी कि अपना घर तोड़कर आई है, अब मेरा भी घर तोड़वाने पे लगी है, समझी?
समझ गई भाभी, मैं सारा काम करूंगी, बस आप मुझे इस घर में रहने दीजिए, मुझसे प्यार से बात कीजिए भाभी, आप जो बोलोगे मैं वो सब करूंगी। मेरे लिए तो अच्छा ही है, अगर मैं काम वाम करती रहूंगी तो मुझे अपने ससुराल की कम याद आएगी, वहाँ के सताए हुए पल, दुख दर्द जरा कम याद आएंगे। आपको क्या पता भाभी मेरे साथ क्या क्या हुआ है उस घर में। अरे पेट भर खाना तक नहीं दिया उन लोगों ने, खाना तक। और आपके जीजा जी, एक तो रोज उनको दारू पीने की आदत है, जब भी शाम को आते दारू के नशे में आते और उसके बाद उन्हें कुछ दिखता ही नहीं था कि उनकी बीवी किस हाल में है। कोई उनकी ना इज्जत करता है, ना कोई पेट भर खाना देता है, ना कोई चीजें हैं।
अरे ठीक है ठीक है, ये दुखड़ा किसी और को सुनाना, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है तुम्हारे दुखड़े सुनने में। मूड खराब मत करो, मेरी सीरीज आ रही है, जाओ किचन में जाके खाना बना लो। और वैसे भी आज तुम्हारे भैया जल्दी आ जाएंगे, तो उनके आने से पहले पहले बना लेना। और हाँ, आखिरी बार समझा रही हूँ, खबरदार अगर भैया को कुछ बताया तो।
आप निश्चिंत रहो भाभी, मैं भैया को कभी कुछ नहीं बताऊंगी। मेरे नसीब में यही है शायद, हर जगह जिल्लत भरी ही जिंदगी जीनी है, सब मैं जी लूंगी। आप अपनी गृहस्थी में खुश रहो भाभी, मुझे कोई परेशानी नहीं है, मैं आप सबको कभी भी परेशान नहीं करूंगी।
किचन में सब सामान रखा, मैं जा रही हूँ अपना सीरीज देखने। और हाँ, जब खाना बन जाए तो मुझे आवाज़ लगा देना, और बीच में डिस्टर्ब करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ठीक है भाभी। हे भगवान, मेरी क्यों इतनी परीक्षा ले रहा है? ना ससुराल में इज्जत है ना मायके में। मैं करूँ तो क्या करूँ, जाऊँ तो कहाँ जाऊँ? मेरी भाभी, खुद की भाभी मुझसे ऐसे बर्ताव कर रही है जैसे मैं इस घर की बेटी नहीं, पता नहीं कोई और हूँ। जब मेरी मम्मी थी तब भाभी भी कितना प्यार करती थी मुझसे, कि मेरे मनपसंद पकवान बनाती थी, मैं आती थी तो कितनी खुश हो जाती थी। लेकिन मुझे क्या पता था कि भाभी का सिर्फ दिखावा है मम्मी के लिए, असलियत तो आज जाके सामने आई है भाभी की। मैं इतने दुख से गुजर रही हूँ, अभी अभी आई हूँ, लेकिन फिर भी भाभी को एक पल के लिए भी मुझ पर तरस नहीं आया कि आज तो कम से कम वो मुझे अच्छे से रख ले। आते ही मुझे सुना दी। लेकिन अब मैं करूँ तो क्या करूँ, कर भी तो कुछ नहीं सकती। ससुराल तो रहा नहीं, मायके में ऐसी जिंदगी मिलेगी तो शायद किसी दिन सुसाइड न करना पड़ जाए। देखा दोस्तों, आप लोगों ने मेरे साथ क्या हो रहा है। भगवान करे ऐसी जिंदगी किसी को ना मिले। अगर आप अपनी बेटी बहन की शादी करना चाहते हैं तो प्लीज पहले घर वालों को अच्छे से देख परख लीजिए, उसके बाद ही रिश्ता तय कीजिए। आपको हमारी ये दुख भरी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सबका राम राम। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।